Hello everyone, welcome to allrounder siblings. जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम कर रहे हैं फिजिक्स चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है मेजरमेंट। इसका first part and second part already आ चुका है। सेकंड पार्ट जो हमने लास्ट लेक्चर में किया था, उसमें हमने क्या किया था, डेंसिटी के बारे में पढ़ा था, यूनिट्स क्या होती हैं डेंसिटी के, बहुत सारे सब्सटेंसेस देखे थे, उनकी डेंसिटी पढ़ी थी। फिर हमने थ्री न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व किए थे, है ना। तो होप आपको समझ में आई होगी। आज हम करेंगे क्या, determination of density of an irregular solid. हम डेंसिटी किस सब्सटेंसेस की अब डिटरमाइन करेंगे, जो इरेगुलर सॉलिड्स होते हैं, जो इरेगुलर सॉलिड होते हैं। अभी हमने रेगुलर सॉलिड के बारे में पढ़ा था, यानी कि फिक्स्ड, जिनकी मेजरमेंट्स इक्वल होती हैं और वॉल्यूम आप इजीली उनके डिटरमाइन कर सकते हो। अब हम इरेगुलर सॉलिड्स, यानी जो इनकी शेप इरेगुलर होती है, उन सॉलिड्स की डेंसिटी कैसे डिटरमाइन करते हैं वो पढ़ेंगे, ठीक है। Let's start. We have learned the method of finding the density of regular solids like cubes, cuboids, spheres, etc. as their volume can be determined easily. हमने ये सीखा, हमने ये लर्न किया, ये एक मेथड पढ़ा था हमने जिससे हम किसी भी रेगुलर सॉलिड की डेंसिटी क्या कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं। जैसे आपका क्यूब्स, क्यूबॉइड्स, स्फेयर्स, ये सब हो गए। क्यों? क्योंकि their volume can be determined easily, क्योंकि उनका वॉल्यूम को हम ईजीली डिटरमाइन कर सकते हैं, ईजीली हम पता लगा सकते हैं उनकी वॉल्यूम को। तो यानी कि जिस, जिन सब्सटेंसेस की वॉल्यूम को हम इजीली पता लगा सकें उन्हें हम रेगुलर सॉलिड्स बोलते हैं, ठीक है। However it is difficult to find the volume of an irregular shaped solid say a stone. अब बात कहाँ आती है, ये डिफ़िकल्ट हो जाता है। क्या डिफ़िकल्ट हो जाता है कि हम किसी भी इरेगुलर शेप्ड सॉलिड की वॉल्यूम को फाइंड आउट करें, तो उसे फाइंड करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इरेगुलर शेप्ड सॉलिड आप कह लो कोई भी, जैसे स्टोन हो गया, पत्थर हो गया, वो इरेगुलर शेप होती है, उसकी कोई फिक्स शेप तो होती नहीं। इन सच अ केस, ऐसे केस में भी find the mass of the stone using a beam balance. हम इस केस में क्या करते हैं, हम उस स्टोन जो भी हमने रेगुलर सॉलिड लिया है उसकी, उसका मास फाइंड करेंगे एक बीम बैलेंस यूज़ करके, ठीक है। फिर हम वॉल्यूम फाइंड करेंगे। उसका वॉल्यूम कैसे फाइंड करते हैं, by dipping it in water in a measuring cylinder. कोई भी एक मेजरिंग सिलेंडर लेकर उसमें उसे डिप करके उसका वॉल्यूम हम फाइंड करते हैं, ठीक है। तो यानी कि हम मास कैसे फाइंड करते हैं उस सब्सटेंस का, बीम बैलेंस यूज़ करके, और वॉल्यूम कैसे फाइंड करते हैं, by dipping it in a in water in a measuring cylinder, ठीक है। Now we apply the formula. उसके बाद ये दोनों चीज़ें आपने निकाल ली, उसके बाद फॉर्मूला लगा दीजिए, density is equals to mass upon volume. अब ये डिप कैसे करते हैं सब्सटेंस को, उस रेगुलर शेप्ड सॉलिड को हम डिप करना है, यानी कि क्या करना है मेजरिंग सिलेंडर से, तो आपको ये इस एक्टिविटी के थ्रू बताया हुआ है। देखिए क्या लिख रहा है, to find the volume of an irregularly shaped stone. जिस एक ऐसे स्टोन की हमें वॉल्यूम फाइंड करनी है जिसकी इरेगुलर शेप है, तो उसमें हमें क्या करना है, टेक अ मेजरिंग सिलेंडर। ये मेजरिंग सिलेंडर्स यहाँ पर आपको दिखाए हुए हैं, उसे एक मेजरिंग सिलेंडर लेना है and partly fill it with water. Partly means half उसे वाटर से क्या कर दीजिएगा आप, फिल कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको जैसे दिखाया हुआ है ना, एक ये रहा, Note the initial reading V one of the water level in the cylinder. जो आपने जिसमें हाफ वाटर से उसे फिल किया था उसकी इनिशियल रीडिंग यानी कि स्टार्टिंग रीडिंग आप लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए अपने पास, कर ली। उसे इनिशियल रीडिंग को आप नाम दे दीजिए वी वन यानी कि वॉल्यूम वन, ठीक है। Now tie a string to the stone. अब एक स्टोन लीजिए, उससे एक धागा बांधिए and lower it into the measuring cylinder. और जो आपने मेजरिंग सिलेंडर में पार्शियली फिल किया था उसमें आप क्या कीजिए, लोअर इट कर दीजिए, मीन्स उसमें डुबो दीजिए, such that it is immersed completely in water. और आपको जो स्टोन आपने लिया है उसे इस तरीके से उसमें डिप करना है जिससे क्या हो, वो कम्प्लीटली इमर्ज हो जाए, कम्प्लीटली क्या हो जाए, उसमें डूब जाए। इमर्स मीन्स होता है डूब जाए। As the stone is lowered in water, जैसे जैसे स्टोन नीचे जाता जाएगा वाटर में, द वाटर लेवल जो होगा सिलेंडर में वो आपका राइज होता चला जाएगा। आप खुद सोचिए, आप वाटर लीजिए, ठीक है, उसमें आपने कोई भी पत्थर, किंकड़ या फिर कुछ एक छोटी सी बॉल डाल दी तो वो उस एकदम से वाटर का लेवल ऊपर आता है, है ना। तो ऐसे ही जैसे आप स्टोन डालेंगे तो उसमें भी ऐसे ही होगा। क्यों होगा? Because the stone will displace water equal to its volume. क्यों? क्योंकि जो स्टोन आपने उसमें डाला है अपने वॉल्यूम के अकॉर्डिंग उतना ही वाटर वो डिस्प्लेस कर देगा, ठीक है। जैसे आपका सिलेंडर हो गया, इतना वाटर भर रहा था और ये आपने स्टोन डाला, यहाँ से एक स्टोन डाला तो इतना वाटर उसने डिस्प्लेस कर दिया, तो जितना इसका स्टोन का वॉल्यूम है उतना इसने डिस्प्लेस कर दिया। ये चीज़ यहाँ पर ये कह रहा है। तो ये आपकी वॉल्यूम टू हो जाएगी। जो आप डिस्प्लेस करने के बाद जो लेवल देखेंगे यहाँ पर, देखिए यहाँ पर फिफ्टी आ रहा है पहले, ठीक है, फिर आपने स्टोन डाला, फिर यहाँ पर आपका अबाउट एट्टी आ रहा है, रीडिंग जो आ रही है अबाउट एट्टी आ रही है। क्यों? क्योंकि आपने स्टोन डाला तो वो इमर्स हो गया है और वाटर उसने अपने वाटर को डिस्प्लेस कर दिया है, अपनी जगह उसने ले ली है, तो इतना ये वॉल्यूम टू आ गया। इसके बाद आपको क्या करना है, note the final reading V two, आपने we to final reading लिख ली, नोट डाउन कर ली। तो the difference between the two readings, इन दोनों रीडिंग्स का आपको डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस यानी आप इन्हें सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, V two minus V one कर दीजिए, आपको उससे जो आंसर आएगा आपका सब्ट्रैक्ट करने के बाद, डिफरेंस करने के बाद, तो स्टोन की वॉल्यूम निकल जाएगी, ठीक है। और मास आप कैलकुलेट कर ही सकते हैं, कौन से फॉर्म, किससे, बीम बैलेंस को यूज़ करके आपको डेंसिटी स्टोन की मिल जाएगी। Volume of an irregular shaped solid can also be measured using an overflow can. एक ओवरफ्लो कैन आती है तो किसी भी इरेगुलर शेप्ड सॉलिड की वॉल्यूम आप उससे भी मेजर कर सकते हैं। होप आपको समझ में आया होगा कि आप कैसे किसी भी इरेगुलर सॉलिड की डेंसिटी पता कर सकते हैं। अब आता है आपका रिलेटिव डेंसिटी। इसमें क्या है, when we compare the density, relative बोल रहा है यानी कि रिलेट कर रहे हो आप, तो इसमें क्या करते हो आप, when we compare the density of a substance with that of water, जब आप किसी भी सब्सटेंस की डेंसिटी को कंपेयर करते हो वाटर की डेंसिटी से तो आपको एक नंबर मिलता है। ओके, जब आपने कंपेयर किया किसी भी सब्सटेंस की डेंसिटी को वाटर की डेंसिटी से तो आपको एक नंबर मिलता है, उस नंबर को हम रिलेटिव डेंसिटी बोलते हैं उस सब्सटेंस की।
सो फॉर्मूला क्या हो गया? Relative density is equals to density of the substance. कोई भी सब्सटेंस आपको दे दिया उसकी density divided by density of water. Density of water आपका फिक्स्ड रहेगा, ठीक है, या तो क्वेश्चन में दिया हुआ होगा, नहीं तो जो आपको हमने टेबल में पढ़ा था वो लेना है। Relative density is a ratio. Relative density एक रेशियो होता है, means it is just a number and hence has no units. ये सिर्फ एक नंबर है, रेशियो बोल रहा है ना, यानी कि एक नंबर है और इसलिए इसकी कोई यूनिट नहीं होती। For example from the table 1.2, जो हमने टेबल कल पढ़ी थी बहुत सारे सब्सटेंसेस की, ठीक है, we say that density of iron is, density कितनी दी हुई है आयरन की, 7800 किलोग्राम पर मीटर क्यूब दी हुई है, एंड वाटर की कितनी हो गई, 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। तो आप खुद कैलकुलेट बत-, करके बता सकते हैं रिलेटिव डेंसिटी आयरन की कितनी आएगी, 7800 अपॉन 1000 कितना आ जाएगा, 7.8 आ जाएगा। आप किलोग्राम पर मीटर क्यूब वगैरह कुछ नहीं लगाओगे क्योंकि इसकी कोई यूनिट नहीं होती है रिलेटिव डेंसिटी की, तो आप ऐसे उसे कैलकुलेट कर सकते हो। Similarly we can say that relative density of mercury, mercury की भी ऐसे निकाल सकते हो, गोल्ड की भी आप ऐसे ही निकाल सकते हो, ठीक है, divided by 1000 kilogram पर मीटर क्यूब कर दीजिए। Thus we can define relative density of a substance as the ratio of density of that substance divided by density of water. इसलिए रिलेटिव डेंसिटी को आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं, क्या डेफिनेशन हो सकती है, relative density of a substance, किसी भी सब्सटेंस की relative density as the ratio of density, क्या होती है ये, ratio of density of that substance. ये एक रेशियो होता है किस किस का, density of substance divided by density of water. यही पढ़ा आपने अभी, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए फॉर्मूले के रूप में भी बताया हुआ है, relative density is equals to density of substance divided by density of water. बस डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस का फॉर्मूला क्या हो गया आपका, mass of the substance divided by volume, और डेंसिटी ऑफ वाटर का क्या हो गया, mass of water divided by volume. तो एक ही बात हो गई ना सारी, आपको कंफ्यूज होना है, कंफ्यूज है बस, कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं। अब बस ये फॉर्मूला यहाँ तक का याद रखिए। आपको होप करती हूँ मैं आपको रिलेटिव डेंसिटी समझ में आई होगी। रिलेटिव डेंसिटी ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, बस आपको किसी भी सब्सटेंस की डेंसिटी को कंपेयर करना होता है wa-, to the density of water, ठीक है। तो आपकी क्या आ जाती है, रिलेटिव डेंसिटी आ जाती है, उस सब्सटेंस की आती है। अब क्या है, to find the relative density of a liquid using a relative density bottle. अब किसी भी लिक्विड की रिलेटिव डेंसिटी आपको फाइंड आउट करनी है, किसी भी लिक्विड की रिलेटिव डेंसिटी अगर आपको फाइंड आउट करनी है तो आप एक बॉटल यूज़ करते हैं, उसे हम बोलते हैं अ रिलेटिव डेंसिटी बॉटल। क्या बोलते हैं, रिलेटिव डेंसिटी बॉटल। और यहाँ पर देखिए डायग्राम दिखाया हुआ है कैसी होती है रिलेटिव डेंसिटी बॉटल। ये बॉटल हो गई, ऊपर ये स्टॉपर लगा होता है विद अ होल, ये इसमें बीच में एक होल होता है, ठीक है। इसका क्या यूज़ होता है ये हम पढ़ेंगे। और relative density bottle is a small, relative density bottle एक स्मॉल बॉटल, एक स्मॉल बॉटल होती है made of glass with a glass stopper, जो ग्लास की बनी होती है, कांच की बनी होती है, और उसका स्टॉपर जो होता है वो भी कांच का होता है। The glass stopper has a fine capillary tube. जो आप स्पेस देख रहे थे बीच में उस स्टॉपर में, वो क्या है, कैपिलरी ट्यूब होती है। When the bottle is filled with any liquid, जब बॉटल को आप किसी भी लिक्विड से फिल करते हो, and stopper fixed on it, और उस पर स्टॉपर लगा दिया, तो उसमें अगर आपने एक्सेस लिक्विड भरा होगा, अगर एक्स्ट्रा लिक्विड जो भी होगा उसमें, वो आपका ड्रेन आउट हो जाता है, निकल जाता है उसी कैपिलरी से। स्टॉपर में जो कैपिलरी होती है उससे एक्स्ट्रा लिक्विड जो होता है वो निकल जाता है। This ensures that the bottle always contain the same volume of any liquid with which it is filled. ये जो एक्स्ट्रा लिक्विड वो निकल गया, ये, ये चीज़ श्योरिटी देता है कि बॉटल में हमेशा सेम वॉल्यूम होगा किसी भी लिक्विड का जिससे उसे भरा जाएगा, किसी भी लिक्विड का सेम वॉल्यूम आएगा उसमें बस, ठीक है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं आएगा। यहाँ पर देखिए आपको एक्टिविटी के थ्रू बताया हुआ है किसी भी लिक्विड की क्या करनी है आपको, रिले-, वो रिलेटिव डेंसिटी फाइंड करनी है एक रिलेटिव डेंसिटी बॉटल यूज़ करके। तो उसमें आपने क्या किया, find the mass of a clean dry bottle using a beam balance, let it be M one. आपने एक क्लीन ड्राई बॉटल ली, उस बीम बैलेंस को यूज़ करके उसका मास मेजर किया, क्लीन ड्राई बॉटल होनी चाहिए, और उस मास की जो आपने वैल्यू दी वो एम वन नाम दे दिया उसे। फिर अब उसे वाटर से फिल करो, ड्राई करो और उसका मास फाइंड आउट करो, एम टू से नाम दे दीजिए। अब फिर थर्ड स्टेप में क्या करना है, बॉटल को एम्प्टी करो, खाली करो, ड्राई करो उसे अच्छे से पूरा सुखा दो, and fill it with the liquid whose relative density is to be find out, और उस लिक्विड से उसे भर दो जिसकी रिलेटिव डेंसिटी आपको फाइंड आउट करनी है। और उस मास को now find the mass with liquid, और उस मा-, मास को लिक्विड के साथ फाइंड आउट करो। मास फाइंड कर लिया ना, उस वाले लिक्विड को भर दो और उसे नाम दे दो एम थ्री। तो कैलकुलेशन में आप क्या करते हैं, mass of the empty bottle, empty bottle का मास हो गया एम वन ग्राम, ठीक है। Mass of bottle with water, water जब था उसमें तो बॉटल का मास था एम टू ग्राम। अब मास ऑफ वाटर कैसे निकालोगे आप guys, M two minus M one gram, ठीक है, यानी कि mass of bottle with water minus mass of the empty bottle से सब्ट्रैक्ट कर दो तो आपको वाटर का मास आ जाएगा। फिर क्या करना है, mass of bottle with liquid is equals to M three gram. Bottle में आपने वो लिक्विड भरा जब जिसकी आपको रिलेटिव डेंसिटी फाइंड आउट करनी है, उसका मास आया आपका एम थ्री ग्राम। तो मास ऑफ लिक्विड अगर आपको निकालना है तो कैसे निकलेगा, M three minus M one, यानी कि mass of liquid minus mass of water, ठीक है। मास ऑफ वाटर नहीं, एम वन बोल रहा है, mass of the empty bottle, empty bottle के मास से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। तो रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड क्या बोल रहा है, mass of any volume of liquid divided by mass of same volume of water. Liquid के किसी भी वॉल्यूम का मास, ठीक है, जितना भी आपने लिक्विड लिया है उसका मास, और mass of same volume of water, ठीक है। तो ये आपका इसका फॉर्मूला आ गया। नेक्स्ट टॉपिक क्या आता है, variation in densities of liquids and gases with temperature.
टेम्परेचर के साथ साथ लिक्विड्स एंड गैसेज में जब टेम्परेचर चेंज होता है तो लिक्विड और गैसेस की डेंसिटी में क्या वेरिएशन आता है, क्या चेंजेस आते हैं, क्या उतार चढ़ाव आते हैं, हमें वो बताना है अब इसमें। We know that density of a substances mass per unit volume, हम स्टार्टिंग से डेंसिटी पढ़ते आ रहे हैं इस चैप्टर में। तो क्या होता है डेंसिटी किसी भी सब्सटेंस की अगर आपको निकालनी है तो मास पर यूनिट वॉल्यूम होता है, है ना। We have also studied earlier that mass of a body remains constant. हमने पहले स्टार्टिंग में ये भी पढ़ा कि किसी भी बॉडी का जो मास होता है हमेशा कांस्टेंट रहता है। Hence if volume of body decreases, अब अगर बॉडी का यानी कि ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम डिक्रीज होगा, घटेगा, तो क्या होगा, उसकी डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। Hence if volume of body decrease, volume किसी भी ऑब्जेक्ट का क्या हुआ गाइस, ढका, सॉरी घटा, डिक्रीज हो गया, इट्स डेंसिटी इंक्रीज, उसकी डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी। बताया था ना, जितना, जितनी कम डेंसिटी उतना ज़्यादा वॉल्यूम। तो अगर वॉल्यूम घट गया तो डेंसिटी बढ़ेगी, और वॉल्यूम किसी भी बॉडी का इंक्रीज होगा तो उसकी डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी। अब we know that solids, liquids and gases expand on heating. आपको ये पता है सॉलिड, लिक्विड, गैस को अगर आप हीट करते हो तो वो एक्सपेंड करते हैं, बढ़ जाते हैं। That is their volume increases, means उनका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। एंड कॉन्ट्रैक्ट ऑन कूलिंग, और कूल करते हो अगर आप उन सब्सटेंसेस को तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं, यानी कि उनका वॉल्यूम डिक्रीज कर जाता है। हीट करोगे तो उनका वॉल्यूम इंक्रीज होगा, कूल करोगे तो उनका वॉल्यूम क्या हो जाएगा आपका, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। There increase and decrease in case of solids is very small and can be neglected. अगर हम सॉलिड्स की बात करें तो ये जो इंक्रीज डिक्रीज होता है सॉलिड्स के केस में, ये बहुत छोटा सा होता है, बहुत माइनर सा होता है और उसे आप नेग्लेक्ट कर सकते हो और क्या कर सकते हो, नज़रअंदाज कर सकते हो। किसके केस में, सॉलिड्स के केस में, क्योंकि वो सॉलिड्स होते हैं टाइटली पैक्ड होते हैं, आप उसमें कोई चेंजेस नहीं देख सकते अगर आप हीट या कूल करोगे उसे, ठीक है। अब दूसरे केस में बात करें, however the increase और decrease in case of liquids and gases is significant. जबकि जो इंक्रीज डिक्रीज होता है लिक्विड्स या गैसेस के केस में वो सिग्निफिकेंट होता है, मीन्स वो मैटर करता है। मैं ना लिक्विड और गैसेस हीटेड, जब किसी, आप किसी भी लिक्विड या गैस को हीट करते हो, इट्स वॉल्यूम इंक्रीज, उसका वॉल्यूम बढ़ता है, ठीक है। And as discussed in previous paragraphs its density decrease. और जैसे हमने पी-, पिछले वाले पैराग्राफ में पढ़ा था, जब आप किसी भी लिक्विड या गैस को हीट करोगे उसका वॉल्यूम इंक्रीज होगा, वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो डेंसिटी क्या होगी उसकी, डिक्रीज हो जाएगी। This means it becomes comparatively lighter. इसका मीनिंग क्या हो गया कि वो कंपैरेटिवली लाइटर हो जाएगा, हल्का बन-, हो जाएगा। सिमिलरली ये तो हमने हीट होने पर बात करी, हीट होगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा डेंसिटी घट जाएगी, ठीक है। और इसका अपोजिट पढ़ेंगे, अगर हमने कूल, कूल किया, ठंडा किया, तो वॉल्यूम जो होगी लिक्विड या गैस की वो डिक्रीज हो जाएगी, घट जाएगी, एंड देयर डेंसिटी इंक्रीजेज, और उनकी डेंसिटी बढ़ जाएगी। This means they become comparatively heavier. इसका मीनिंग क्या हो गया कि वो हैवी हो जाएँगे, डेंसिटी बढ़ जाएगी तो यानी कि हैवी हो जाएँगे सब्सटेंस, ठीक है। ये हमने पढ़ लिया कि वेरिएशन क्या होता है डेंसिटीज में किसी भी लिक्विड या गैस की जब हम टेम्परेचर चेंज करते हैं। अब इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक आता है area of an irregular shape.
कोई भी इरेगुलर शेप है उसका एरिया कैसे फाइंड आउट करते हैं। Area of an irregular shape can be measured by placing it over a graph paper. किसी भी इरेगुलर शेप का एरिया आप फाइंड आउट कर सकते हैं, कैसे? बाय प्लेसिंग इट। क्या आप कोई भी इरेगुलर शेप है उसे आप किस पर प्लेस कर दीजिए, किस पर रख दीजिए, ग्राफ पेपर पे। तो आपको एक्टिविटी भी दी हुई है, देखिए कैसे मेजर करेंगे। आप उस इरेगुलर शेप फिगर को ग्राफ पर रखिए, ठीक है, और उसकी आउटलाइन बना लीजिए पेंसिल से। रिमूव द फिगर प्लेस्ड, जो आपने फिगर उस पर रखी थी, जो भी ऑब्जेक्ट रखा था इरेगुलर वाला, उसे हटा दीजिए। So that you get a sketch of its shape, जिससे आपको एक उस स्केच की शेप मिल जाएगी, जैसे यहाँ पर आपको एक दिखाया हुआ है। Now count the number of complete squares. अब जो ये जो आपने शेप बनाई है इसमें जो कंप्लीट स्क्वायर दिखाया हुआ है, ऐसे सभी कंप्लीट स्क्वायर्स को आप क्या कीजिए, काउंट कीजिए, ठीक है, जो आउटलाइन के अंदर अंदर होने चाहिए, बाहर वाले नहीं करने हैं, आउटलाइन के अंदर अंदर। Also count the number of incomplete squares. आपको इनकम्प्लीट स्क्वायर्स भी काउंट करने हैं, लेकिन वही इनकम्प्लीट स्क्वायर्स काउंट करने हैं जो मोर देन हाफ आ रहे हैं, जो मोर देन हाफ आ रहे हैं। आप जैसे देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा आ रहा है, हाफ से ज़्यादा थोड़ी है अंदर, तो आप इसे काउंट नहीं करेंगे। जो हाफ से ज़्यादा आ रहे हैं, अब जैसे ये भी आ रहा है तो ये भी नहीं करोगे काउंट। जो मोर देन हाफ आ रहे हैं आप उन्हें भी काउंट करेंगे, बट आउटलाइन के अंदर होने चाहिए। Ignore the incomplete squares which are less than half within the outline as shown. उन स्क्वायर्स को, उस इनकम्प्लीट स्क्वायर्स को आप इग्नोर कर दीजिए जो क्या है, लेस देन हाफ है। Now add the number of squares thus counted, और आपने जितने भी स्क्वायर्स काउंट करे हैं उन्हें ऐड कर दीजिए। इससे आपको अप्रॉक्सीमेट एरिया उस इरेगुलर शेप का मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको एरिया ऑफ द फिगर यहाँ के अकॉर्डिंग दिखाया हुआ है, area of twenty one complete squares, twenty one complete squares बैठ रहे होंगे इसमें, इसलिए उनका area plus area of two incomplete squares, दो इनकम्प्लीट स्क्वायर्स आ रहे थे, यानी कि मोर देन हाफ वाले आ रहे थे, सिर्फ दो ही आ रहे थे, तो आपको वो दिखाया हुआ है, वो दो हैं बस, ठीक है। तो ट्वेंटी वन प्लस टू यानी कि ट्वेंटी थ्री स्क्वायर यूनिट्स आपका आ जाएगा। अब यहाँ पर ये चैप्टर फिनिश हो गया आपका। होप आपको चैप्टर समझ में आया होगा। आपको यहाँ पर देखिए क्या बताया हुआ है, the hydrometer use to test the purity of milk is called lactometer. जिस हाइड्रोमीटर को यूज़ किया जाता है, जिस इंस्ट्रूमेंट को यूज़ किया जाता है मिल्क की प्योरिटी को टेस्ट करने के लिए कि मिल्क कितना प्योर है, उस इंस्ट्रूमेंट को हम बोलते हैं लैक्टोमीटर। लैक्टो मीन्स होता है मिल्क, ठीक है, तो लैक्टोमीटर बोलते हैं हम उसे। तो यहाँ पर आपका चैप्टर फिनिश हो गया है। होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे इसकी एक्सरसाइज और फिर करेंगे हम इसके क्वेश्चन आंसर्स, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ, क्लासमेट्स के साथ, और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, समझ में आया नहीं आया, क्या कुछ डाउट है, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.